स्वागत है आप सबका हमारे YouTube channel BR Cinepics में और दिल्ली मुंबई एक्सप्रेस वे के वीडियोज की श्रृंखला में हम हाजिर है आपके लिए एक नए वीडियो लेकर के। तो आज हम आपको जिस लोकेशन पर लेकर चल रहे हैं उस लोकेशन का नाम है ग्राम Bhedari Goojaran, तहसील बसवा, जिला दौसा, राज्य Rajasthan. और हम आपको बता दें कि वहाँ पर जो किशनपुरा और भेदाड़ी की जो सीमा है वहाँ पर एक जो हाई टेंशन लाइन है उसके शिफ्टिंग का काम चल रहा है और काफ़ी हद तक उसका काम हो चुका है। फ़िलहाल हम आपको वहाँ चलने पर और Coverage लेने के बाद बताएंगे कि आखिर वहाँ पर शिफ्टिंग का कितना काम हो चुका है। तो आइए चलते हैं। तो हम आप पहुँचे हैं इस लोकेशन पर जहाँ पर जो हाई टेंशन लाइन है उसके शिफ्टिंग का काम चल रहा है। और आपको सामने स्क्रीन पर एक बड़ा सा पोल दिखाई दे रहा होगा जो कि अभी नया स्थापित किया गया है। और ये देख सकते हैं अभी इसमें जो वायर है, तार है, वो भी डाल दिए गए हैं। और यहाँ पर पहले नीचे डामरीकरण नहीं था, फ़िलहाल यहाँ पर डामरीकरण कर दिया गया है। और यहाँ पर जो जो तार है उनकी ऊंचाई होगी वो लगभग 50 और 55 फीट के आसपास है। यहाँ पर इतनी ऊंचाई यहाँ पर उनकी रखी गई है तारों की, जो कि यहाँ पर टच नहीं कर सकें जब भी वाहन यहाँ पर चलेंगे। और दूसरा पोल आप सामने देख सकते हैं, ये स्थापित किया गया है। ये नया पोल है जिसको यहाँ पर स्थापित किया गया है। फ़िलहाल यहाँ पर थोड़ा वर्क चल रहा है। हालांकि जो दो पोल और हैं उनको भी स्थापित किया गया है, वो भी हम आपको बताएंगे। ये देख सकते हैं आप, यहाँ पर डामर की तीन लेयर पहले ही डाली जा चुकी हैं। और ये जो डामरीकरण है ये अभी कुछ दिन पहले ही हुआ है, लगभग साठ सत्तर मीटर का हिस्सा था ये जो बीच में छूटा हुआ था। कारण ये था कि जो हाई टेंशन लाइन थी वो काफ़ी नीची थी, तो उस टाइम शिफ्टिंग का काम नहीं हुआ था। अब जब ये पोल यहाँ पर स्थापित हुए हैं और जो तार है उनकी जो ऊंचाई है वो लगभग पचास पचपन फीट कर दी गई है, तो अब यहाँ पर डामरीकरण कर दिया गया है। ये देख सकते हैं आप।
और बगल में जो थोड़ी सी मिट्टी बह कर के चली गई थी, वो भी यहाँ पर ठीक की गई है। सामने आपको पोल दिखाई दे रहा होगा, ये अभी स्थापित किया गया है और बहुत जल्द यहाँ पर इसको शिफ्टिंग का काम कर दिया गया। हालांकि अलवर में भी कई जगह जो दिल्ली मुंबई एक्सप्रेसवे है उसको हाई टेंशन लाइन क्रॉस कर रही है, लेकिन वहाँ पर जो कार्य है वो थोड़ा सुस्त चल रहा है। फ़िलहाल यहाँ पर दौसा ज़िले में Bandikui में ये जो Bhedari Goojaran के पास हाई टेंशन लाइन यहाँ से क्रॉस कर रही थी, उसका जो वर्क है वो यहाँ पर अब पूरा होने वाला है। हम आपको दिखाने की कोशिश करेंगे। सामने की ओर भी एक जो पोल है वो स्थापित किया गया है। तो दोनों ओर Delhi Mumbai Expressway के दोनों साइड में दो दो पोल स्थापित किए गए हैं, जिससे कि जो इसकी हाइट है, ऊंचाई है तारों की, वो लगभग पचास पचपन फीट के आसपास बनी है। ये देख सकते हैं आप, ये जो पोल है ये लेफ्ट साइड में स्थापित किया गया है और दूसरा पोल ये देख सकते हैं आप सामने, ये राइट साइड में स्थापित किया गया है। तो पचास पचपन फीट के आसपास इनकी ऊंचाई है यहाँ पर। और आप देख सकते हैं जो मिलर जा रहा है इसके नीचे एक रास्ता भी निकाला गया है। हालांकि अभी ये कच्चा ही रास्ता है, लेकिन लोग यहाँ से आ जा सकते हैं और कंपनी के जो वाहन हैं वो भी यहाँ से आ जाते हैं। तो एक बहुत अच्छी खबर है कि यहाँ पर जो लाइन शिफ्टिंग का जो काम था वो आज या कल में पूरा हो जाएगा और जो वायर खींचने का जो काम है वो यहाँ पर चल रहा है। हम आपको एक बार फिर से बता देते हैं कि यहाँ पर जो हाईवे से जो तारों की ऊंचाई है वो लगभग पचपन फीट के आसपास है। इतनी ऊंचाई यहाँ पर रखी गई है। हम आपको एक बार फिर से दूर से दिखाने की कोशिश करेंगे। आपको वो जो पिलर हैं, जो खंभे हैं बिजली के, वो स्पष्ट रूप से दिखाई दे रहे होंगे। और आप देख सकते हैं जो खेत हैं उनमें इस समय सरसों की बुआई हो चुकी है, क्योंकि Rajasthan में सरसों काफ़ी हद तक बोई जाती है। ये कंपनी का जो रिपेयरिंग करने का जो वाहन है वो गुजर रहा है यहाँ से। अब हम आपको प्लांटेशन के बारे में थोड़ी सी जानकारी दे देते हैं। ये देख सकते हैं आप, ये Bhedari Goojaran में ये प्लांटेशन हुआ है। ये देख सकते हैं काफ़ी फूल खिल चुके हैं इस समय जो प्लांट हैं।
जो बेल है उसमें आप देख सकते हैं लाल फूल खिले हुए हैं और काफ़ी सुंदर दिखाई देते हैं। हालांकि ज़्यादा जो पौधे हैं उनमें फूल अभी खिले नहीं हैं, लेकिन जैसे जैसे पौधे प्रगति करेंगे जो डिवाइडर है उसकी शोभा बढ़ाएंगे ये पौधे और काफ़ी सुंदर दिखाई देंगे। वैसे हम आपको डामरीकरण के बारे में, दौसा ज़िले के बारे में एक संपूर्ण जानकारी दे देते हैं कि फ़िलहाल जो पापड़ा की ग्राम है उसका पुल कनेक्ट नहीं हुआ है। इसके अलावा जो एक ओवर ब्रिज है जो बिवाई के पास बन रहा है रेलवे का, वो अभी कनेक्ट नहीं हुआ है। अगर इनको छोड़ दें तो दौसा ज़िले में कहीं पर भी जो डामरीकरण है वो अधूरा नहीं है, यानी कि डामर की तीन लेयर सब पर डाली जा चुकी हैं। और अगर आप कंटिन्यू ड्राइव करना चाहते हो तो पापड़ा की ग्राम से और भांडरेज तक निरंतर रूप से कर सकते हो। चलिए अब बात कर लेते हैं हमारे द्वारा चुने गए कमेंट्स की। तो पहला कमेंट जो हमने चुना है वो है तुषार पंवार जी का। ये लिखते हैं गुड न्यूज़। तो हम इनका भी अपने चैनल पर हार्दिक आभार व्यक्त करते हैं। ये ऐसे ही हमारा उत्साहवर्धन करते रहें। इसके बाद जो हमने अगला कमेंट चुना है वो है आनंद कुमार जी का। ये लिखते हैं बहुत खूब। तो हम इनका भी अपने चैनल पर हार्दिक आभार व्यक्त करते हैं। अगला कमेंट जो हमने चुना है, अगला कमेंट जो हमने चुना है वो है लवेंद्र कुमार मीना जी का। ये Bandikui जयपुर एक्सप्रेसवे के बारे में लिखते हैं जो सिक्स लेन का बनाया जाएगा। ये लिखते हैं सर जयपुर Bandikui हाईवे की Coverage भी दो। जी बिल्कुल, हम Bandikui और जयपुर जो हाईवे है, जो सिक्स लेन है, उसकी अपडेट ज़रूर देंगे और हम जल्द ही इस पर एक नया वीडियो लेकर आ रहे हैं। यदि आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे सब्सक्राइब कर ले। आपको हमारा ये वीडियो कैसे लगा आप हमको कमेंट में ज़रूर बताएं। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए आप सबका बहुत बहुत शुक्रिया।